पीली बीच से वरुण गांधी का ठिकट कट गया सुल्टानपूर से उनकी मा मेनका गंधी चुनाओ लड़ रही ओव बीजेपी की उमीदवार हैं ऐसे में मेंका गंधी नाराज हैं ऐसी यटकले आ रही थी वरुन गांधी का गुस्ता कभ फट पड़ेगा ये लोगों को अंदाज नहीं लग रहा था वरुन गांधी खासे खामोश थे ऐसे में अधिर रंजन चौधरी जैसे कॉंग्रेस के नेता उनको नियोता दे रहे उनको ड़िए तो पहली बार पिली भीत आये था अपनी मा का हथ की उली पकड़ के और अब तक जब उनको टिकट ने रहे अब तक जनता के उट नियुकर द्फशा हो और उखिया है और तीन साल का चोटा बच्चा याद आ यहां के लोग उनका परिवार बन जाएंगे यानि पिलीभीत की जन्ता को वो परिवार बता रहे हैं, उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा हैं कि पूरी शमता के साथ पिली भीत की जनता के लिए आवाद उठाई है लेकिन सबसे जो बड़ा उन्होंने जो बात कही है वो एक राजनेता की तरह कही है कि एक सांसत के तौर पर भले ही उनका कारेकाल समाप्त हो रहा हो लेकिन पिली भीत से रिष्टा अंतिम सांस तक खतम नहीं होग और उनके घर के दर्वाजे पिली भीत की जनता के लिए हमेशा खुले रहेंगे यानि इस संभावना से इंकार नहीं किया है कि वो पिली भीत लोटके आ भी सकते हैं लेकिन जो दूसरी जो सबसे एहम बात है यह इससे यह साफ हो रही है कि वो राजनीती से अभी सन्यास न आने वाले दिनों में भी उठाते रहेंगे बले ही उसके लिए उन्हें कोई भी कीमत क्यों न चुकानी पड़े हाँ यह लाइन काफी माइने रखती है जो लिखा है कि मैं आम आदमी की आवाद उठाने आया था और आज आपसे यही आशिरवाद मांगता हूं कि सदैव य ला उन चुकानी पड़े यानि उनको ला यानि इशारों में यह कहीं न यह यह ऊपने टीकट कटने का दरद चलका हो सकता है जनता की आवाद उठाने के लिए उनको वह II कि छिलाफ नहीं बोल रहे थे लेकिन उसी की एबत उन्हें पिलीवीत के चुकानी पड़ी है इसलि तो कुल मिलाकर उनकी जो छोटा सा खुला खत है पिलीभीत की जनता के नाम उससे दो चीज़ें साफ हो रही है पहला वो कोई बवाल नहीं होने वाला जिसका लोगों को अंदेशा था ना मेंका गांधी ने कुछ खिलाफ कहा ना वरुन गांधी ने दूसरा उन्होंने इशा कि वह राजनीती से सन्यास नहीं लेने वाले उनके घर के दर्वाजे पिलीभीत की जनता के लिए खुले हुए हैं और चौथा और सबसे महतवपूर्ण है उन्होंने इशारों इशारों में जता दिया है कि जताने की कोशिश की है कि उनको सजा मिली है इस बात की कि वह आम के लिए रहात की बात है और चैन की बात है कि इन्होंने कोई कम से कम उल्टे पूल्टे बיפे बैयान बाजी करके पाटी आलाकामान को चंद दिनों के लीए से भजियत में डालने की कोशिश नहीं की मेंका और वरुन मेंका सुल्दानपूर से और वरुन शांती से मुझे लगता है फिलहाल इस चुनाव के लिए अपने कदम वापस खीच लिए है